खरगोन थाना क्षेत्र के उमरखली में शुक्रवार की देर शाम दो पक्षों में घर के बाहर ट्रैक्टर ट्राली वाहन खड़ा करने को लेकर विवाद हो गया। विवाद के दौरान एक पक्ष के करीब दस से अधिक लोगों ने वाहन मालिक के घर में पहुंचकर लाठियों और चाकू से हमला कर दिया।
इस हमले से एक की मौत हो गई, जबकि दूसरा गंभीर घायल हो गया। घायल को एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मृतक और घायल आपस में मामा भांजे हैं। भांजा दीपावली मनाने आया था, जो बीच बचाव में चाकू लगने से मारा गया। पुलिस ने हमलावरों को गिरफ्तार करने का दावा किया है। पुलिस के मुताबिक दोनों पक्षों में शुक्रवार दिन में वाहन खड़ा करने की बात पर विवाद हुआ था, जिसकी शिकायत थाने पर की गई थी। रात में फिर एक पक्ष के लोग शराब पीकर करीब दस से अधिक की संख्या में वाहन मालिक के घर पहुंचे और हमला कर दिया। खरगोन से जयन्त गुप्ता की रिपोर्ट।
सर, मैं ग्राम उमरखली का निवासी, श्यामलाल पिता नाना, जाति कहार। हरिजन लोगों ने हमारे साथ में हमला किया। भांजा मेरा आया था बरूर से बाजार करके शाम के छः बजे, वो त्योहार पे त्योहार खाने के लिए उसके साथ में वारदात हुई, गाली गलौज करी, घर बांधने खिड़की तोड़ दिए, होटले के फर्शिया सब फेंक दी और उनको समझाने गए तो मेरे भांजे को चाकू से जान से मार दिया है। और मेरा भाई गंभीर स्थिति में अभी अस्पताल में एडमिट है, उसको अभी दो रोज से कल से होश नहीं आया है। इनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए।
का कारण क्या रहा है?
कारण, मेरी ट्राली मेरे आंगन के सामने खड़ी थी, उसको ये हटाने की सोच रहे थे कि यहाँ से हटा ले, तो मैंने कहा कि तुम्हारा यहाँ क्या है, कुछ भी नहीं है, तुम्हारे आंगन में तुम काम करो, मेरे आंगन में ट्राली खड़ी है, तुम्हारा क्या नुकसान है। इसकी वजह से इन्होंने
का किस किस चीज़ से मारा है इसको?
चाकू से मारा है, भांजे को चाकू से मारा है और छोटे वाले भाई को लाठी से और सिर में लगा है।
एक गांव है थाना बरूड़ के अंतर्गत, उसमें एक ट्रैक्टर और ट्राली की रखने की बात को लेके एक विवाद हुआ था। कल दिन में विवाद हुआ, उसमें एक एफ I R भी हुई। उसके बाद दोनों पक्षों को समझाया गया। शाम को वापस से शराब वगैरह का सेवन किया। उसके बाद फिर इन लोगों के कुछ लोग और आए, दोनों पक्षों में फिर विवाद हुआ और उसमें धारदार हथियार से हमला किया गया। उसमें एक व्यक्ति है जो मृतक हो गए मृतक हैं वो उनकी डेथ हो गई और एक घायल है।
किस तरह कार्रवाई की जा रही है?
और इसमें आरोपी हैं, लगभग दस आरोपी हैं, राउंड अप किया जा चुका है। तीन सौ दो की एफ I R करके उनकी गिरफ्तारी कर न्यायालय पेश किया जाएगा और रिमांड लेके फिर अग्रिम वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।